हर्यों स्टुडेंट्स वो लास्ट हम चैप्टर 24 किये थे परन्तु लास्ट जो हमने किये थे कभीर के दोहों की तो कभीर के दोहें लेकिन एक चैप्टर जो अभी भी शेश है तो अब हम जो करेंगे चैप्टर 20 जो कि एक पोएट्री है और आपने ये पोएट्री आपने पोएट्री आप एट स्टेंडर्ड में आप कर चुके है ना तो इसमें कुछ खास याद सिखाने की दरती परणतु हाँ एक तरह से हम इसका रिवाइज अवश्य कर सकते हैं तो इसका रिवाइज करेंगी अभी हम एक डम बीजी है बस एक और बार आपी से समझे तो आपको आइडिया हो जाएगा इस पोएट्री के बारे में क्या पता कई लोगों ने ये कोवीट के टाइम पे किया होगा या नहीं किया तहां भी जाने परन्तु एक और बार इसका अधियन अवश्य करें ठीक है है बड़े मज़ेदार और कापी इंट्रेस्टिंग कविता है यह हम मनुश्य के महानता का इसमें व्याक्ष्य किया है जिसे जो कवी है इसलिए मनुश्य को धर्ति किशान कहा गया है आई लेकिन यह कोईता के बारे में जाने से पहले हम कोई रश्वाक जाते हैं पंडित भरत प्यास जी हिंदी साहीद के जगत के जाने मानिंग गीत का रढ़े हैं आपका जन्म राजसान की चुरू नामख कस्बे में हुआ था आपने कई गीत काव्यू की रचना किया है आपकी गीत रचना हैं हिंदी फिल्मों में भी ली गई है आपकी रचनाओं में विभिन्दा मानों मुल्य प्रसाबित हुए है प्रस्तुत संथ 1958 में आई हिंदी फिल्म गाउं की गोरी से लिया गया है इस गीत में मनुश्य की महत्ता को देखते हुए मनुश्य को सबसे बुद्धी मान बताया है मनुश्य ने अपनी बुद्धी और कट्वर परिश्रम के बढ़ पर जल फल और नव में तमाव उपलबियां अरजित की है मनुष्य ने अपनी शक्ति ते प्रकृति को बहुत सीमा तक अपने अनुकुल ढालने में सफल हुआ है कभी बताते हैं मनुष्य को शक्ति के सामने कोई भी कार्य अथंबव नहीं है मनुष्य को चाहे जो चाहे वो प्राप कर सकता है यानि कि मनुश्य ही धर्टी की शान है यही बाव काव्य में अंतर निहीं है यही हमारी महानता का प्रमान है तो इन्होंने मनुश्यों को देखकर बता है और जो कुछ भी विकात उनके आद्रिश्टी के सामने हुआ है उन विकासा को देखकर इनोंने कहा है कि वास्तों में मनुश्य कितना मान है कि वो किस के कुछ भी समाज के लिए या अपनी लिए अपनी जो माइन है आपकी जो स्किल है कितना जबर्दस है कि कोई भी कारे को कोई भी कारे को बड़ी हिउमत से बड़ी टाकत से बड़ी शक्ति से आप कर पाते कुछ भी धर्टी दर्ती से लेकर आकास तक दोनों को भी जोटने का कारे मनुश्य होने किया है न एक जगए इससरां से दूसरां से जाने की भी त्याल। जो रचनाएं है जो आविश्कार है जो समाज में लोगों के हिद में लोगों का जीवन आसान कर सके तो ऐसे कार्यों को भी क्या कुछ मनुश्य ने नहीं किया तो इसलिए उन्होंने धर्थी की शान का गया है मनुश्यों को कि कैसे हमारी जो कभी है वो मनुश्य को धर्थी की शान बताया गया है तो सबसे पहले नहीं है धर्थी की शान दू भारत की संतान तेरी मुठी में बन तुपान है रे मनुश्य तू बड़ा महान है तो यह कहते हैं कि हम भारत की निवासी हम सब में कितनी तागत है हम सब कितनी धर्दी की चान है कि हमारे आत्में सब कुछ है कि हम क्या कुछ नहीं कर सकते तो हमारी गुद्धी हमारी जो चेतना है उसके तुरू हम इस धर्दी में क्या कुछ महानकारिय किये हैं जो लोगों के हित में हैं लोगों के लिए करते हैं जिसके कारण आज मनुश्य कोई कुछ भी कर सकता है है ना कि हमारे अब हम शुरू करते हैं नेक्स पैटर तू जो चाहे परवत पाहाड़ों को फोड दे तू जो चाहे नद्धियों के मुख को भी मोड़ दे तो पाहाड़ों को फोड़ दे आप देखते होंगी कि आ यह बुल्डोज या फिर ऐसे भी विकल्स हैं जिसके तो पाड की जो मिट्टी और पत्थर उन सब को तोड़के फिर उसका कुछ न कुछ रचनाई करते हैं जैसे मोर्तियों की रचना होती मिट्टी की रचना होती या पिर ओ मार्बल्स कई तरह की रचनाई की जिससे इसका हम दूसरी तरीके से जीवन में उप्योग कर सके तो इस तरह की जो आपिश्का है इस तरह की जो रचना है यह भी बहुत बढ़ी बात है इतना असानी होताँ इस तरह के कारे करना तो नदियों के मुख को भी मोर्त दे है ना तो नदियों का जो अगर बाड भी आ जाए तो उससे बचने के लिए भी कई तरह की जो डैम है और नदा जाने क्या-क्या ऐसी रचनाइं की जाते कि नदियों नदी क्या एक ही जगे नहीं इस तरह की रचनाई भी की जाती कि नदियों का रूप भी पुरी तर से मोर देते कि जिससे जो बाड और जो कई ऐसे तूपान है कि जिससे पानी तरुद से जादा बहने लगे तो ऐसी नदी का जो रास्ता यहोंने बना के रखते वो मनुश्य ही कर सकते कि ऐसी जगे मोर दे कि जिससे पानी का जो स्तर है वो एकदम सामानी हो जाए यह ना यह मनुश्य की शक्ति का एक कमाल है तू जो चाहे माटी से अमृत नहीं जोड़ दे यह ना तो मामुली से समझने वाली मिट्टी से भी अमृत निकाल सकते हैं इतनी शक्ति है मनुश्य में है ना आपने अमृत मंतन में देख रहा होगा है इस्तर की मंतन के वहां से अमृत भी निकाल सके और हला कि इसमें अगर देखे तो इनकी कहने का अरता कि मिट्टी से अमृत मतलब हम जो खेती करते हैं ग्यादी में से सबजी फ्रूट्स और जो कुछ भी खाद्य परदास निकलते हैं ना तो उन सब क्या होता है उन सब से हमें निकलता है जो हमारा भूजन में कामात है और भूजन हमारा अमृत ज़िसमान है ना तो यह कहना है कि मिट्टी से भी हम अमृत निकाल सकते हैं इतनी शक्ती है जो खेती करते हैं और बीज बोते हैं बीज बोने के बाद खादयपरदाथ जो मिट्टी से निकलता है जो पौदे पेड़ और चीक है तू जो चाहे धर्थी को अंबर से जोड़ने, इसे हपसे best example है हलिकोपटर you अबक धर्थी को अंबर से जोड़ने ही घर्रुक एक स्थान से दुस्थ्थान में जाना कितनी is भीदेशों में जाना कितनी इस बिदेशों में जाना कि तीन म superfic एक हम्ते तक अभी तो एक महीने लग जाते थे परन्तु अब इस तरह से रचना होगी कि हम तो चौविस घंटे के अंदर भी जा सकते है चौविस घंटे में या दो दू दिन में जो पहले एक महीने तक लगता है आपको दो दिन में जाना आसान हो गया हूं कैसे एरों तक पहुंच गया है तो यह यह तब ही तंब है कि मनुश्य ने इस तरह की रचना की कि हम एक सांदे दूसरे सांद तक जा सके वह भी धर्की और आखाश को जोड़ कर तो इसलिए मनुश्य को भी महान कहा गया है अमर तेरे प्रान मिला तुझको वर्दान तेरी आत्मा में आत्मा में समयन वकर्वान हे तो तेरे प्रानों को अमर और रहने का वर्दान मिला मतलब जैसे के आयर्वे सब्सक्राण को मनुश्य ही होते है दॉक्टर के पास इतनी शक्तिwow divorce अगर कुछ भी इतनी तकलीफ हो कि इंसान मर भी सकता है तो उसे जीवित करने का भी जो शक्ती है या जो भी कला है या जो प्रैक्टिस कह सकते हम तो ऐसी शम्ता मनुश्यों में ही हो सकती है कि मरने की कगार पे मनुश्यों को जीवन दान जो आज की मैटिकल में आप देख सकते है तो वो कहते हो पाया है मनुश्यों के कही तरह की रचनाओं के द्वारा इस दिए कि तुम्हारे आत्मों में स्वयम भगवान है यह भी बड़े-बड़े मान कारी करते हो तब होता है जब आपके अंदर की भगवान को जगाते हैं लोगों की भगवान का वास्तरी करते हैं कि इमानों की रक्षा करना है इमानोंता की रक्षा करना और दुष्टों का नाज करना है इसलिए उन्हें भगवान कहा जाते है और यह तब ही हो सकता है कि जाप अमने अंदर के भगवान को जगएना की शैतान को अगला परिग्रफ नैनों में ज्वाल तेरी गती में बूचा तेरी छाती में छीपा महाका लहरे आखों में इतनी शक्ति के घुस्से में जब आप आपके आखी क्या होती है ज्वाला मतलब इक अगनी सा ज्वालित होता है अगनी के तरह आपका नेन जो है वो ज्वाल के तरह भड़ता है तेरी घती में बूचाल है इतनी तेज गती आपकी चाल आपकी गती इतनी तेज मनुश्यों की यह उससे क्या भचाल आजाता है ऐसी शक्ति है मनुश्यों में और आप देखते होंगे लोगे यह अपने मिल्क खासी है और ना जरी कितने जो जिनके पास दोड़ने की श्क्ता करते है कुछ ना कुछ चलने की शक्ति है तो स्पीड से काम करने की शक्ति में भी मनुश्यों है यही कारने के वो इतर से हरकम मचा देए ना अपने कर्मों के त्वारा ना महान कर्मों के त्वारा तो तो तेरी च्छाती में चीपा माकाल है हमारी च्छाती में इतनी शक्ती के हमारे च्छाती में भी महाकाल चीपा वच्छा महाकाल यानि महादिर इतनी शक्ती शाल है वो कहते है ना छप्पनीश की छाती मतलब छाती बुला दे इतनी शक्ती इतना देश पर गर्व है तो पृत्वी के लाल तेरा हीम गिरी सा भाल तेरी बुरुकुटी में तांडव का ताल है पृत्वी के लाल तेरी इंगिरी सा भाल मतलब क्या है कि इंगिरी सा भाल कि पृत्वी का लाल मतलब तो पृत्वी का उत्र है पृत्वी क्या बेटा है हम हमेशा समझते कि यह मेरा बेटा है वो मेरा बेटा है यह मेरा बेटा नहीं है आपका बेटा हो या ना हो, किसी इंसान का बेटा नहीं है लेकिन धर्ती का पुत्र जरूर है, भारत का पुत्र है, जिस देश में जान लिया है उसका पुत्र है, सबसे पहले उसका अधिकार है, बाकी जब सब दूसरे में आता है, हाँ शुरुआती दौर में अपने मादा लेकिन एक समय ऐसा होता है कि उन्हें देश के लिए जीना होता है, नहीं तो उसका जीवन वियर्द होता है, वो नरप के समय होता है और हमारे लािफ आपको एक स Bylabaar Cafring कि हमाएं देश में, आज इतना ठैंशन इतना फ्रस्टेशन इतनी इतनि यह, ''depression में'' क्यों जी रहा है? क्यूंकि वह अपने देश के लिए निए वह केवल अपने लिए कारे करता है, यह जी रहा है तो अपने लिए जीता होता है, है ना ताकि उसकी वैल्यू बढ़े परन्तु अगर वो देश के लिए कुछ अच्छा करना चाहेगा ना तो कितनी भी कटी ना है उसका सामना करने की क्षंता उसमें बढ़ जाती है तब भी वो देश का लाज कहला था देश का पुत्र कहला था लेकिन आज के समय में कोई अपने कोई देश का लाज नहीं मानता और यही कारण है कि कोई एक दूसरे करना बुल गए कोई एक दूसरे को ठीक से समझ भी नहीं पाते हैं और अभी धीरे धीरी यह भी कोशिशक करें यह सिस्टम अभी धीरे आने वाला है कि जो भी इस देश में जिन्म लेने वाला हर एक मनूश्य हर एक बच्चे वह यह समझेंगी कि वह इस देश का बेटा है इस देश की बेटी है और इस देश के लिए जो कुछ करना चाहिए वो करेंगे आप उनका आधिकार है तो प्रित्वी के लाद तेरे इंगरी साबाल मतलब मस्तक हिमाले की तरफ बहुत उंचा मतलब इतना मान करें कि आपको जो महां तक अस्तर है वो उंचा है हिमाले की तरफ तो तेरी भुरुकुटी में तांडव का ताल है मतलब तेरी बहुं में भगवान शीव के तांडव निर्तिय की लाए है मतलब आपके अंदर इतनी शक्ति के आपके तांडव से विनाश भी कर सकते है इतना महान मनुश्य है विकास कर सकता है तो विनाश भी कर सकता है इसलिए तो हम महा देव की इसलिए आरात्ना करते है क्योंकि उनमें दो तरह की शक्ति थी के मानותा का विकास और दानों का विनाश इस प्रकार की शक्ति थी और ऐसी शक्ति हर मनुशियों में है बस जागूरती लाने की आवश्च्डा है केवल महादेव को जल जडाने से आपके अंदर वो शक्ति नहीं आती महादेव यानि शिवलिंग में तो नीज को तू जान जरा शक्ती पहचान तेरी बाने में यूद का आवान है दे नीज को तू जान इसका अर्थ है कि आप खुद को पहचानेगे कि आपके अंदर कितनी शक्तिया छेपी हुई है ना दूसरा आपको किवल भ्रमित कर सकता है नukt, I'm not telling that 100% वह सही हो परन्तु यह सच है और आजकी टाइम पर रहा हिन भी हो सकता है आपके अपने में परही हो सकते है, अपने ऐजिन्डा में या फिर अपनी दुनिया में लाने के लिए वह को पुरी तर से ब्रमित करते है यह कहते है कि आपको यह करना चाहिए तर भी त करोगे तो तुम्हें सुखी मिलेगी, ये करोगे तो तुम्हें सफलता मिलेगी, ये जो आज कल जो सफलता की गैरेंटी बताते, कोई भी हो चाहिए अपने हो या पराय हो, वो जो बताते, वो केवल अपनी एजेंडा, वो अपनी डिमांड पूरी करने के लिमिट तक ही बता यह ना वही माता-पीता समझदार माता-पीता जो अपने संदान को यह बताए कि उस दूद्रों की नकल नहीं करना परन्तु आप उनसे प्रेणा लेकर आगे बढ़े जिने आप बास्तों में सच्चाई की दृष्टी से देखते हैं यह ना उनसे प्रेणित होके आगे बढ़ अभी यह एक्जामपल है नीरज चोपड़ा नीरज चोपड़ा को सब जन्दे इस लेवल तक आगे आए कि यहाँ यह गोर्ड मैडल लिस्ट पने हैं वह भी किसमें एतलेटिक में इससे पहले अभी तक इसमें भालातरों में किसी किसी भी भारते को गोर्ड मैडल नहीं मिला परन्तु यह जिस घर से आया उनके मादापीता ने उनके भरपूर साथ गिया क्योंकि उनको अपने बेटे पर पुरा विश्वास था कि वह जो भी ले रहा है जो भी कार्य कर रहा है जो भी डीसीजन ले रहा है वह सोच नमजक पर यह इमानदारी से ले रहा है तो वो खुद को जानने के बाद ही उनकी पिता पैरेंस ने उनका साथ दिया हर कोई पैरेंस ऐसे नहीं थे उनको कई बार टाइम भी लगता है क्या मैं पेटा जो कर रहा है वो सही करने तो शुरुआत में कई पार गलत लगने लगता है य वो अपने नई रहा भले वो काम कितना अच्छा हो या भले लोगों की उसमें भला ही किना हो परन्तु उनके एजेंटा की वीरूद होता है तो कोई बार उसका साथ नहीं देते हैं परन्तु शक्तिया आपके इंतर तभी निकलती है जब आप अपने आपको समझेंगे कि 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 वल पैसा कमाना है कि वल बड़ा बना है या फिर अपने असरी तफ्य का सम्मान करना है जो अपने असरीत थ्मान करके आगे बढ़ेगा काम करेगा तो वह ही मनुश्य कि जीने योग्यत कहलाता है और वो शक्ति मनुश्य में है और मनुश्य ही ये कारिय कर सकता है कोई पशू या जानवर नहीं तो तेरी वाणी में यूग का आवान है रहे आपकी वाणी में इतनी शक्ति कि आप यूग नए यूग का आवान कर सकते गान्दी जी में शक्ति जी तो उन्होंने यूग का आवान किया अंग्रितों के विरूद फिर आज के जो हमारे प्रदा मंतिरों उन्होंने नई यूग का आवान किया इस देश के अस्तित्व को अस्तित्व की रक्षा करने के लिए इस देश के जवान है उनके बारे में वखोनए के लिए, है ना? तो उनकी वानि में इतनी शक्ति और हर मनुष्य की वानि में शक्ति है जरूरीरनी क्या आपने इंग्लीश पोल दिया तो मतलब आप महान हो गये नहीं, आपकी English कोई भी language हो आपकी मात्र बाशा से बड़ी शक्ति और किसी और में नहीं, क्योंकि सबको एक जूट कर सकता है तो आपकी मात्र बाशा में जो अधिकांच लोग आपकी मात्र बाशा को समझ सके ऐसे लोग, यो शक्तिवासों में उसमें हैं विनता में तो ही, लिकन उस विनता में भी जो जूटता है और उस्तर कि वाणी का प्रेयुकरेंट तभी आपकी शक्तिव दूबना भोत progressive तो धरती सा दीर, तु है अग्नी सा वीर तु जो चाहें तो काल को भी ठाम ले तो धर्ती सा धैरिया है मनुशे में और अग्नी सा वीर है वीर यानि शक्ती यानि शक्ती शालिए अग्नी के समान जला देने वाली शक्ती है तो तू जो चाहे तो काल को भी थाम ले काल का मतलब आपका जो समय को भी थाम ले है इतनी शक्ती है मनुश्य में कई तरह के आवेश काल जैसे मिसाइस को भी लेकि तो मिसाइस भी जाते हैं समय को रोख सकता है किस तरह से काल को भी आजने से बढ़ने से रोख सकता है आज पापो का प्रलहरु के पशुता का शीष चुके तो जो अगर हिमत से काम ले हिमत से मनुश्य अगर काम ले तो पापो के जो प्रलह है उसे भी रोख सकते हैं जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले काते हैं इतने पाप राक्षफो के द्वारा होता है तो हमारे नाजने कितने ऐसे एक्जाम परता है खातकर के भारत में कि अन्याय और पापो के खिलाब लड़ने में मनुश्य का कितना बड़ा योगद्यान रहा है पापो को शीरாम का हो चाहे हो शीकardi का हो चाहे मारान प्रता पो चाहे शीवाजी हो ऑपोगदी हो चाहे ओ जासिकी रानी के ना तो उनमें मनुश्य में इतनी सक्टी कि आपको के खिलाब लड़ने के लिए आगय आते हैं उनको रोक सके, निर्दोषो को रोकना बड़ा आता है परन्तु पापो को और जो अत्याचारियों या जो दुष्ठ हो उन सब को रोकने का जो एक ही अगर कोई कारे कर सकता है, जो कितनी भी मुश्किल हो तो वो मनुश्य ही कर सकता है पशुता का शीश जो के पशुता मतलब जीसे मैंने अत्याचार का पशुता मतलब आजकल जो बलात कार, चोरी, डगेती तो इस तरह के कारे को पशुता इस कारे को रोकनी की भी रोक सके थे ना पशुता आजकना सीर उठा रही है, इमत से दूर से परास कर सकता है, है ना जो कही होते है ना, अयाशी करने वाले लोग, अयाशी वो भी बड़ी गैर जीमेदार लोग, है ना एक बात का ध्यान अवश्य रखता है, जो अयाशी की चक्कर में जो निर्डोस लोगों के साथ जो अध्याजार करता है, और जो राक्षेस हो जैसा व्यवार करता है, और जो पशुता जैसा व्यवार करता है, ऐसे लोग, वो भी मनुश्यता की ताकत ही उन्हें परास कर सक अगर आप कम्जोर हो गए तो आप में वह शक्ति नहीं रहती है और उनकी पशुता की शक्ति जो है वह बढ़ जाती है हम हमेशार दूसरों पर दोश देते हैं लेकिन हमारे अंदर कितनी शक्ति ऐसे दुश्टता ऐसे पशुता को रोपने की अगर बढ़ा पशुता तो उसका सामना करने की शक्ति और खास करके स्त्रियों में आज के समय में खास करके कहते रहते कि स्त्री गुरून अधिया बच्ची को रोगना वह भी पशुता है पशुता के उससे भी बढ़ा गया गुत्रावका कई ऐसी इसी मान्यता है जो पशुता को बढ़ाती है तो ऐसी ऐता सामना करने की शक्ता मनुश्य में ही है यह से लोग हित में हम आगे बढ़ने के लिए प्रिजित कर सके तो तो पापो का प्रलेरों के पशुता का शिष्ट के तुझो अगरी मत से काम ले गुरु सा मतिमान पवन सा तुगतिमान तेरी नव से भी उची उडान है ले तो गुरु सा मतिमान मतलब गुरु यानि गुरु ब्रहस्पति के विशह में के गुरु ब्रहस्पति सा बुद्धिमान है मतिमान मतलब बुद्धी मस्तिश्क तो गुरु सा मतिमान हमाई जो गुरु ब्रहस्पति है देवताओं के गुरु बुद्धिमान तो वो बुद्धिमान जैसा हमार हमार में वह qualities है और पवन्सा तो गति मांजे से थोड़ी दर पहले कहा था कि हमारे पवन्स की तरह हमारे अंदर कितनी स्पीड है कितनी क्षंपता है कितना एडवांस टेक्टियम स्पीड से हम कुछ भी काम कर सकते हैं इस दोड़ सकते हैं इतनी शक्ति है पवन्स की तरह तो इन दोनों का एक्जामपल देते हैं हमारी जो मानवता की जो मनुष्य की जो quality से उसका भूंगान किया है तो तीरी नव से उची उड़ान है अच्छा यह नमत समझना है कि आकाश से उची उड़ान है इस कमट्वेशन है कि आप आकाश से उपर पहुंचाओ नहीं इतनी चेतना शक्ति आपके अंदर कि आपका जो मान सम्मान है और आपका अस्तित्व है वह उसकी जो value है उसकी जो महानत है उसके उपर है मतलब उसकी कोई सीमा रिखा नहीं इतनी महान है इसने मनुष्य को महानता के दर्जे में इक कवी हमारे कवी ने यह आ गया है तो इसलिए यह जो पोईट्री है धर्टी किशान वो इसलिए काफी महलतो है और मनुश्यों के लिए तो सबसे पहला यह पोईट्री तो पुरा हुए अब हम शब्दार्त और टिपनी करेंगे पहला है हिम्गिरी हिम्गिरी का अर्थ है हिमाले परवत ज्वाल का अर्थ है अगनी शी का या लौ यह ना दीप प्रजुलित करते है तो ज्वाल निकलता है लौ निकलता है ना शान यानि गौरव यानि एश्वर्या और वैबव शान का अर्थ है गौरव एश्वर्या और नेच्ट ए मूख का मतलब है प्रवाफ ब्रुखुटी का मतलब है भौन काल का अर्थ है समय मतलब इसका दूसरी तरह से देख सकते तो उसका संबन्द है सत्ता जिसके द्वारा भूत ववेश्य वर्तमान की प्रतिती होती है समय मत्धिमान का अर्थ है विचारवान हो प्रालाय का अर्थ है नाश या विनाश आहवान का मतलब है पुकार एक नए यूट का आवान करते हैं मतलब एक पुकार नए यूट का तो इसमें उसी साथ से जीए भाल का अज़ते हैं मस्तश्क या कपाल इसे कहते हैं भाल ललाट ललाट का मतलब है नी यानि अपना नी जी अपना ललाट एक अलग शवड़ तीगे अब हम कुछ कोशनातर करते हैं तो थोड़ी से ब्रेक लेके हम वापस आते हैं धन्यवाद